Hello and welcome my YouTube channel और आप हैं Husain Sir के साथ। गाइस ये हमारी JavaScript की बेसिक सीरीज चल रही है और आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है DOM. DOM means document object model. तो गाइस देखिए, ये document object model जो DOM है ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से, समझ रहे हैं, जिसकी मदद से हम JavaScript से किसी भी H T M L document को, मतलब JavaScript से किसी भी H T M L document को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं, पूरी तरह से। जैसे हम DOM की मदद से किसी भी टैग को, I D को, क्लास को या फिर एट्रीब्यूट को हम एक्सेस कर सकते हैं और चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ तक कि हम DOM से किसी भी सी एस एस स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं। तो आइए करके देखते हैं इसका प्रैक्टिकल। Welcome back. तो गाइस देखिए, DOM की मदद से JavaScript से H T M L element को एक्सेस करने के लिए हम जिन फाइव मेथड्स का यूज़ करते हैं वो हैं get element by I D, get elements by class name, get elements by tag name, query selector और क्वेरी सेलेक्टर ऑल। तो आइए एक एक करके इनका प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो गाइस देखिए, मैंने यहाँ पर एक H T M L document भी खोल के रखा हुआ है और कुछ स्ट्रक्चर भी मैंने देखो यहाँ पर बना के रखा हुआ है। ये पूरी फाइल मैंने तैयार की हुई है। देखो यहाँ पर हेडर बनाया हुआ है मैंने, हेडर के अंदर हेडर टाइटल है हुसैन नाम से, देखो यहाँ पर दिख रहा है। ऐसी देखो ये कंप्यूटर एजुकेशन, देखो ये मैंने यहाँ पर टैगलाइन दी हुई है। इसके अलावा देखो मैंने यहाँ पर कंटेंट में कोर्सेज और देखो ये आइटम लिस्ट आइटम बनाया हुआ है और देखो यहाँ पर इनपुट टाइप थोड़ा सा ये बनाया और सबमिट का बटन बनाया हुआ है। तो गाइस देखिए यहाँ पर मैंने ये गूगल क्रोम है जिसमें मैं इसका रिजल्ट देख रहा हूँ। और गाइस देखो सी एस एस से मैंने यहाँ पर इसको हैंडल किया हुआ है। देखो यहाँ पर बॉडी को मैंने फॉन्ट फैमिली दिया हुआ है, हेडर को देखो बैकग्राउंड कलर, कलर पैडिंग, ये सब चीज़ दी हुई है देखो। और हेडर टाइटल देखो ये मैंने हेडर टाइटल को हैंडल किया हुआ है। ये सारी चीज़ आप देख रहे हैं, इसको मैंने इस तरह से सजाया हुआ है, मतलब हैंडल किया हुआ है सी एस एस से। तो देखो इस सी एस एस को मैंने एच टी एम एल में लिंक किया हुआ है देखो हेड के अंदर। और देखो एक मैंने फाइल बनाई हुई है JavaScript की, इसको मैंने देखो लिंक किया हुआ है यहाँ पर बॉडी में लास्ट में। अब देखो ये सब चीज़ें तो आप कर ही लोगे, जैसे कि मैंने आपको एच टी एम एल और सी एस एस से करके दिखाया, ये तो आप कर ही लोगे और इस तरह का स्ट्रक्चर भी आप बना लोगे। अब हम बात करते हैं JavaScript की। तो JavaScript में हम सबसे पहले जो आज पढ़ने वाले हैं वो है गेट एलिमेंट बाय आईडी। अब देखो आईडी क्या होती है, आईडी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखो इसमें एच टी एम एल में देखो ये आईडी है, हेडर की मैंने आईडी दी हुई है, देखो हेडर यहाँ पर देखो ये हेडर नाम से, और देखो एच टू की मैंने आईडी दी हुई है हेडर टाइटल। ऐसी देखो आईडी जो होती है वो एक होती है, सिंगल, किसी भी टैग की एक आईडी होती है, लेकिन हम क्लास को मल्टीपल लगा सकते हैं। जैसे देखो मैंने यहाँ पर एल आई में लगाया हुआ है, देखो क्लास लिस्ट आइटम, और देखो यहाँ पर list item list item list item, ये इसको मल्टीपल टाइम लगा सकते हैं क्लास को, लेकिन आईडी को हमें एक बार लगाना चाहिए, ये सिंगल होती है। ठीक है, तो आज अभी जो हम बात करने वाले हैं, आज जो बात करने वाले हैं यहाँ पर JavaScript में, और जो कि DOM का एक पहला मेथड है वो है गेट एलिमेंट बाय आईडी, हम उस पर डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो आज देखिए सबसे पहले हम किसको हैंडल करने वाले हैं, देखो हेडर टाइटल को हैंडल करने वाले हैं। हेडर टाइटल में देखो ये लिखा है, देखो हुसैन, हम इसको सबसे पहले वहां पर हैंडल करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, JavaScript में चलते हैं और यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर वेरिएबल बनाया, देखो वेरिएबल बनाया मैंने हेडर टाइटल नाम से, हेडर टाइटल। और देखो यहाँ पर अब हम बताते हैं डॉक्यूमेंट। अब document object model है क्योंकि डॉक्यूमेंट को हमें बताना पड़ेगा कि ये डॉक्यूमेंट की बात कर रहे हैं हम, तो document dot get element by I D, जो कि मैं बता रहा हूँ ये एक मेथड है, गेट एलिमेंट बाय आईडी। अब किस आईडी की बात कर रहे हैं, तो अब हम इसके अंदर आईडी लगा देंगे, वो भी हम कोट में लगाएंगे। तो कोट में कौन सी आईडी है, जैसा कि मैंने आपको बताया, देखो यहाँ पर चलते हैं और देखो ये आईडी है, देखो ये वाली, ये वाली हेडर टाइटल, बात समझ रहे हैं, हेडर टाइटल। इसको हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और यहीं चलते हैं देखो, और कोट के अंदर लगा देते हैं, देखो पेस्ट कर देते हैं हेडर टाइटल, बात समझे। तो वेरिएबल जो है हेडर टाइटल, इसके अंदर ये वाली आईडी लोड हो गई, मतलब ये वाला जो हमारा हेडर टाइटल आईडी है ये इसके अंदर लोड हो गई, बात समझ गए। अब चलिए हम इसको सेव कर लेते हैं और सेव करके देखो अभी कोई फर्क इसमें नजर नहीं आ रहा है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि क्या ये इस हेडर टाइटल के अंदर स्टोर हो चुकी है, मतलब वो वाला जो ये है देखो एच टू, ये क्या स्टोर, ये पूरा का पूरा क्या स्टोर इसमें हो चुका है। तो उसके लिए अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर कंसोल में देखते हैं, यहाँ पर लगाते हैं कंसोल और कंसोल डॉट लॉग हमने लगाया और कंसोल डॉट लॉग के अंदर हमने दे दिया जी हेडर टाइटल, हमने सिर्फ ऐसे ही लिख दिया हेडर टाइटल ये। और अब इसको कंसोल को हम यहाँ पर सेव करके और यहाँ खोल के देखते हैं। राइट क्लिक करते हैं और इंस्पेक्ट पर जाते हैं। इंस्पेक्ट पर जाने के बाद देखो यहाँ पर हम इसमें कंसोल खोलते हैं, यहाँ पर कंसोल, और कंसोल खोलने के बाद देखो यहाँ पर रिफ्रेश करते हैं। तो रिफ्रेश करते ही देखो यहाँ पर आ गया, देखो ये पूरा H two I D header title, और देखो ये पूरा यहाँ पर आ चुका। अगर हम इसके ऊपर जाते हैं तो देखो ये यहाँ पर बता रहा है कि ये देखो हाईलाइट देख रहे हैं आप, ये ये हो रहा है देखो। तो इसका मतलब ये है कि ये हमने हेडर टाइटल को हमने यहाँ पर स्टोर कर लिया हेडर टाइटल वेरिएबल के अंदर, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, आगे देखते हैं। तो देखो इसके अंदर जो टेक्स्ट है ये देखो हुसैन, इसको भी हम चेंज कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, तो देखो मैं कंसोल डॉट लॉग को यहाँ से हटा रहा हूँ अभी, और यहाँ पर मैं लगा देता हूँ देखो हेडर टाइटल, तो यहाँ पर लगा देते हैं देखो डॉट, और यहाँ पर लिखते हैं देखो टेक्स्ट कॉन्टेंट इक्वल टू लगाकर और कोट्स में लिख देते हैं यहाँ पर कोई भी जो आप डालना चाहें। मैंने दिया जी कंप्यूटर कोर्स, और देखो इसको मैंने सेव किया। सेव करने के बाद जैसे ही सेव करेंगे देखो यहाँ पर चेंज हो गया, ऊपर देखें आप कंप्यूटर कोर्सेज हो गया। देखो ये यहाँ पर क्या था पहले हुसैन था, और देखो यहाँ पर अब क्या हो गया कंप्यूटर कोर्सेज। अगर आप कंसोल में जाकर देखेंगे तो यहाँ पर भी जो हुसैन आ रहा था ना ये ये भी कंप्यूटर कोर्सेज आ गया होगा। अभी इसे रिफ्रेश करें तो कुछ नहीं आएगा क्योंकि हमने कंसोल को हटा दिया, बात समझे। तो अभी कंसोल करके अगर आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। मैं देता हूँ देखो कंसोल डॉट लॉग, और देखो यहाँ पर हमने डाल दिया जी हेडर टाइटल, और देखो ये हमने सेव किया। सेव करके देखो जैसे यहाँ पर आया, देखो कंप्यूटर कोर्सेज। देखिए पहले क्या आ रहा था, पहले आ रहा था Husain Sir, जो कि इसमें यहाँ पर लगा हुआ था, देखो ये हुसैन लगा था वो आ रहा था। लेकिन अब हमने यहाँ पर JavaScript में DOM के जरिए क्या करा, उसको चेंज कर दिया। अब देखो यहाँ पर क्या कर दिया हमने, यहाँ पर डाल दिया कंप्यूटर कोर्सेज, तो देखो ये कंप्यूटर कोर्सेज आ गया। तो ऐसे ही सेम टू सेम टेक्स्ट लगाने के लिए एक और चीज़ हम यूज़ करते हैं, वो भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो देखो वो क्या है, वो है देखो इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ पूरे को, यहाँ से कंट्रोल सी और नीचे यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ कंट्रोल we, ठीक है। और पेस्ट करने के बाद में यहाँ पर हेडर टाइटल, अब देखो यहाँ पर लगाएंगे इनर टेक्स्ट, हम लगाएंगे देखो inner text, T E X T text, inner text लगाएंगे। तो इनर टेक्स्ट के बाद देखो यहाँ पर हम डालते हैं प्रोफेशनल कोर्सेज, हमने डाल दिया देखो प्रो कोर्सेज। सेव किया तो देखो यहाँ पर आगे देखो प्रो कोर्सेज। तो देखो क्यों आया प्रो कोर्सेज, क्यों कंप्यूटर कोर्सेज क्यों हट गया, क्योंकि ये हमने इसके बाद इसको डिफाइन किया है, ठीक है। हम इसको एक को हटा भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्जी है, ठीक है। तो इस तरह से हम किसी भी आईडी को एक्सेस करके उसके अंदर टेक्स्ट डाल सकते हैं। जैसे कि हमने देखो यहाँ पर इस वाली आईडी को एक्सेस किया, हेडर टाइटल की आईडी को एक्सेस किया हेडर टाइटल वेरिएबल के अंदर, और उसके बाद हमने इसमें टेक्स्ट को चेंज किया। बात समझ गए आप? तो चलो मैं आपको कुछ और करके दिखाता हूं। अब की बार मैं इनर एच टी एम एल करके दिखाता हूं, मतलब एच टी एम एल के टैग को भी इनर कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको सबको हटा देता हूं, और हटाने के बाद अब की बार यहां पर डालते हैं देखो header title, header title dot inner H T M L, inner H T M L डाला, और इनर एच टी एम एल डालने के बाद अब की बार कोट में हम डालेंगे, देखो यहां पर मैंने डाला एच वन, और एच वन के बाद मैंने देखो यहां पर लिख दिया जी हेलो, और एच वन को मैंने यहां पर बंद कर दिया। बात समझ गए? देखो इस तरह से हमने बंद कर दिया। अब देखो ये क्या हुआ, ये जो इनर एच टी एम एल है ये हेडर टाइटल जो है इसी के अंदर इसको अप्लाई कर देगा, यानी एच थ्री के टेक्स्ट को हटा देगा और उसके अंदर एच वन को अप्लाई कर देगा, ठीक है। तो देखो कैसे सेव करें, सेव करने के बाद देखो यहां पर क्या आ गया, हेलो एच वन, मतलब हेडिंग वन में हेलो लिखा आ गया। तो इस तरह से हम यहां पर इनर एच टी एम एल के जरिए से कोई भी टैग लगा सकते हैं और उसके अंदर टेक्स्ट भी लिख सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो आईडी को कैसे एक्सेस करते हैं समझ में आया? तो अब एक चीज और करके दिखाता हूं। अब इसी आईडी पर थोड़ा सा सीएसएस स्टाइल लगाकर देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखो यहां पर क्या हुआ, मैं सीएसएस स्टाइल लगाता हूं, और सीएसएस स्टाइल लगाने के बाद क्या करेंगे, देखो हेडर टाइटल लगाइए, हेडर टाइटल और डॉट स्टाइल लगाइए, स्टाइल डॉट स्टाइल, और इसके बाद में हम लगा सकते हैं डॉट बॉर्डर, और बॉर्डर के बाद में हम बॉटम लगाना चाहते हैं, बॉटम में बॉर्डर बॉटम लगाना चाहते हैं। तो देखो सीएसएस में जो लगाते थे वो डैश लगाकर बॉटम लगाते थे, ऐसे देखो बॉटम लगाते थे। लेकिन यहां पर क्या करेंगे, यहां पर डैश नहीं लगाएंगे, यहां पर कैमल केस में लिखेंगे bottom, B O double T O bottom, ऐसे बॉर्डर बॉटम, ठीक है। और इसके बाद में यहां पर इक्वल टू लगाएंगे, और इक्वल टू लगाने के बाद कोट में लिख देंगे यहां पर जितना भी लिखना चाहें, जैसे ten pixel, ten pixel solid, मैंने लिखा सॉलिड, और यहां पर लिख दिया जी हैश zero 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 इस तरह से। और देखो हमने क्या किया, इसको सेव करें। सेव करने के बाद देखो हेलो के नीचे देखो ये बॉर्डर आ गया, बात समझिए, हेलो के नीचे बॉर्डर आ गया। अभी मैं हेलो के नीचे बॉर्डर नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ ये जो ग्रीन कलर का हेडर है इसके नीचे बॉर्डर आ जाए। मैं अभी कंसोल को ऑफ कर देता हूँ यहाँ से कंसोल को। ये जो देखो ग्रीन कलर का जो हेडर है इसके नीचे ये बॉर्डर आ जाए। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर एक वेरिएबल में हम हेडर को कॉल करा लेंगे। तो चलिए हम वेरिएबल में पहले हेडर को कॉल करा लेते हैं इसी के यहाँ पर। अब देखो तो देखो हमने बनाया वेरिएबल और हमने दे दिया यहाँ पर हेडर, और हेडर के बाद वही हम सेम करते हैं इक्वल टू और equal to document document dot get element by I D, और इसके बाद में आईडी क्या है वो देख लेते हैं। देखो यहाँ पर चलते हैं, आईडी देखते हैं, और यहाँ पर आईडी देखो हेडर, हमने हेडर को यहाँ से ले लिया, कंट्रोल सी, और यहाँ पर आए और देखो इसमें हम कोट के अंदर इसे हेडर को लगा देते हैं, ठीक है। अब देखो ये जो हेडर आईडी है ये स्टोर हो गई इस वेरिएबल में हेडर के अंदर। अब ये जो हेडर वेरिएबल है, ये जो बॉर्डर है मैं इसके ऊपर लगाना चाहता हूँ, तो मैं हेडर टाइटल को यहाँ से हटा देता हूँ। हेडर टाइटल खाली हेडर रहने देते हैं, ठीक है। सेव कराते हैं, सेव करते ही देखो कहाँ आ गया, तो देखो ये बॉर्डर हेडर के नीचे आ गया, ठीक है, लग रहा है ना अच्छा। तो देखो ये हेलो जो है इसको आप हटा भी सकते हैं और नहीं भी हटा सकते, ये आपकी मर्जी है, लेकिन मैं आपको इस ट्यूटोरियल में इतना ही पढ़ाऊंगा। तो इस ट्यूटोरियल में बस इतना ही। कैसा लगा आपको ट्यूटोरियल? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और गाइज अगर कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। और गाइज अगर आप नए हैं, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। और गाइज अगर आप पुराने हैं, आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए take care and bye bye.